हमने एक सपना लिया है और मेरा सपना आपका सपना अलग नहीं हो सकता है। आपके पास पक्का घर होगा, आपके पास रहने के लिए बंगलो होगा, हो सकता है एक से अधिक घर हो, घर के पास गाड़ी खड़ी होगी, आपके पास सब कुछ होगा। लेकिन मैं अगर आपको पूछूं, क्या हिंदुस्तान में हर गरीब के पास, जिसके पास अपना घर नहीं है, अपनी मालिकी का घर नहीं है, ऐसे हर हिंदुस्तानी को उसका अपना मालिकी का घर मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? आपके पास खुद का घर है, लेकिन आपका भी मन करता है कि मेरा देश का कोई व्यक्ति बिना घर फुटपाथ पर झुग्गी झोपड़ी में जिंदगी न गुजारे। ये आपका सपना है कि नहीं है? ये आपका सपना पूरा करने के लिए मैंने बीड़ा उठाया है। 2022 आजादी के 75 साल होंगे। 2022 आजादी के 75 साल होंगे और हमने ठान के रखी है कि इस देश में हर परिवार के पास अपना पक्का घर होगा। और घर भी सिर्फ चार दीवारें नहीं, पक्का घर होगा। घर में नल होगा, नल में जल होगा, बिजली भी होगी, गैस का चूल्हा होगा, शौचालय होगा। और घर पुरुष के नाम पर नहीं, उस परिवार की महिला के नाम पर होगा, महिला मालिक बनेगी। अब आप कहेंगे मोदी जी हर चुनाव में लोग बोलते ही हैं, ये सही है कि इतना झूठ बोला जा चुका है, इतना झूठ बोला चुका है, सारी पार्टियों ने ऐसी आदत डाल दी है कि लोग ऐसी चीजों को गंभीर नहीं लेता है। लेकिन मैं आपको इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अब तक एक करोड़ पच्चीस लाख से ज्यादा, और ये मेरा चार साल का हिसाब दे रहा हूं आपको, एक करोड़ पच्चीस लाख से ज्यादा परिवारों को घर की चाबी दे दी गई और ये दिवाली उन्होंने मनाई।
ये दिवाली उन्होंने अपने पक्के नए घर में मनाई और ये काम भी बहुत तेजी से चल रहा है। भाइयों बहनों, लेकिन अगर लीडरशिप में दम ना हो, लीडरशिप अगर परिवार का ही भला देखती हो, बेटा बेटी चाचा चाची मामा मासी इसी में लगा रहता हो, तो तेलंगाना में ये काम नहीं हुआ। हिंदुस्तान में हुआ, तेलंगाना में सिर्फ पांच हजार घर बने, पांच हजार। ऐसी सरकार चलाते हो क्या? अरे दिल्ली सरकार पैसे दे रही है, काम आगे बढ़ाना चाहती है, आप नहीं कर रहे। भाइयों बहनों, कांग्रेस के नामदार से भी मैं कहना चाहता हूं, यूपीए वन, यूपीए टू, मैडम की रिमोट कंट्रोल वाली सरकार दिल्ली में चलती थी। मोदी ने चार साल में एक करोड़ पच्चीस लाख घर की चाबी सुपुर्द कर दी। ये मैडम उनकी रिमोट कंट्रोल वाली सरकार, और उस सरकार में आपको जान करके सदमा पहुंचेगा, सिर्फ अठारह हजार घर शहरी आवास के बने थे, सिर्फ अठारह हजार घर। भाइयों बहनों, शहरी क्षेत्रों में, शहरी क्षेत्रों में हमने बारह लाख घर चार साल में बना दिए। उन्होंने दस साल में अठारह हजार, हमने चार साल में बारह लाख बना करके दे दिया। इसलिए मैं कहता हूं भाइयों बहनों, अगर नेतृत्व सही हो, नीयत साफ हो, नीति स्पष्ट हो और जनता जनार्दन ही हमारा परिवार हो, तो सपने सिद्ध होते हैं। ये हमने करके दिखाया है। और भाइयों बहनों, मैंने काम को और गति दी है, बारह लाख पूरा कर लिया है, कुछ में थोड़ा थोड़ा काम बाकी है, लेकिन मैं उसको गिनता नहीं हूं। और इसलिए मैंने कहा है मार्च महीने तक ये काम मैं पच्चीस लाख शहरों में पूरा कर दूंगा। भाइयों, पच्चीस लाख शहरी घर बनाने का काम पूरा कर दूंगा। भाइयों बहनों, गरीबों के लिए शहरों में हमने और पैंसठ लाख मकानों की स्वीकृति दे दी है। यानी मार्च महीने के बाद जो काम चलेगा उसमें हमारा टारगेट शहरों के गरीबों के लिए पैंसठ लाख का है। 2022 का सपना कैसे पूरा होगा उसका minute to minute time table बना करके हम देश के लोगों के कल्याण के लिए काम कर रहे हैं। भाइयों बहनों, मध्यम वर्ग का परिवार किराए के घर में रहता है, उसका भी मन करता है उसका खुद का घर हो, बच्चे बड़े हैं, शादी होने वाली है, उनके लिए भी एक कमरा चाहिए, ऐसा घर चाहिए। सत्तर साल में किसी भी सरकार ने मध्यम वर्गीय परिवारों को घर बनाने के लिए ब्याज में मदद करने की कभी कोई योजना नहीं बनाई थी। हमने 18 लाख रुपया कमाने तक के लोगों को घर बनाने के लिए ये सारी सुविधाएं देने का एक अहम फैसला लिया और उसके कारण आज मध्यम वर्गीय परिवार भी अपना खुद का घर बनाने में सफल हुए हैं।